मेरा नाम हूँ अनिलम्देवी घर बिलहाजी लामदवनी आज मैं आप लोगों को डियक्षन पोड़क्ट के बारे में जानकारी देना चाहती हूँ क्योंकि यह जो डियक्षन पोड़क्ट है हम लोग को लिए बहुत अच्छा पोड़क्ट है और यहां से हम लोग अपना स् सकते हैं यहां से मान समान भी ले सकते हैं जो हम नहीं सोचे होएगा वह हमें यहां से मिलेगा इसके लिए हमको डियक्षन के बारे में जानकारी लेना जरूरी है क्योंकि जब तक कोई चीज के बारे में जानकारी नहीं होता है तब तक हम उस चीज को नहीं समझ पाते हैं इसमें आघे नहीं बढ़ पाते हैं। इसलिये हम लोगों को जनकारी लेना है जो आखी डियक्षन में क्या करना चाहिए। हम लोग कहीं न गैस के प्रोब्लम से परेशान खहना है। कहीं न कहीं हर एक दीद हम लोग इस्तिमाल करते हैं वो टबलेद हम लोगों को बहुत हानी पहुचाते हैं अगर हम इस डियक्षन को बारे में जान लेंगे समझ लेंगे तो यही रिसी गेमोटी चाहे हमको स्वास्त को भी अच्छा रखेगा हमें इंगलिस दवा से भी बचाएगा ग्यास का प्रॉब्लम हमारे सरीर में नहीं ह होने दे गया क्योंकि ग्यास से ऐसा चीज है जो हमारे सरीर का हजारों प्रॉब्लम को पाइदा करता है तो इसके लिए हमको ज्यादा कुछ नहीं करना है सबसे पहले खुद को समझना है अब खुद को समझने के बाद इसमें से दो-चार पोड़क्ट ऐसा है हमको यूज क करना है। जैसे यह पहला में चाई हो गया। दूस्रा नमर में यह पेश्ट हो गया। तीस्रा नमर में यह ऐसपे लूना हो गया। और यह चौथा नमर में यह नमक हो गया हम तीने चार पोड़क्ट को सबसे पहले विश्वास जगाने के लिए जैसे कि बहुत लोग कहते हैं इस चाय में हजारों मतलब समस्या दूर होते हैं तो सबसे पहले कहने सुनने से तो कुछ नहीं होता है जब तक आप खुद को यू है जब यूज करते हैं जब आपका यानि की गार संब्राहत होने लगता से तोर को हजार है कहीं ने कहीं हमारे घर में थो तखा ह मोड़ा प्रोब्लेम होता रहता है जैसे किसी का दमाथा दर्द कुणक समय दर्द्द कोई जल गया कोई कट गया ckoe qt लग तो हम ऊस चीज म गवरा जाते हैं कि अचानक कुछ हो गया तो हम क्या करेंगे लेकिन यह जो हमारे घर में पेश्ट रहेगा तो हम घवराएंगे नहीं वह उहां पर लगा देंगे या घुल कर पी लेंगे तो हमारा जो समस्या है 5-10 मिनत में खतम हो जाएगा तो इसके लिए पहले यूज करन है यूज करने के बाद जब हम इस चीज को समझ लेंगे तो इसका जो है हम दूसरों में बताएंगे इससे केरियर बनाने का बात करेंगे तो केरियर बनाने का बात हम कैसे करेंगे अब हम खाने पीने का प्रड़क्ट जब यूज यह खाएं प्यें मेरा स्वास्त अच्छा हो गया तो इससे सब लोग सुचते हैं कि स्वास तो अच्छा हो गया लेकिन हमको इसमें पैसा कैसे आया तो पैसा आने का आने के लिए आप लोगों को दो चार चीज को खैल रखना होगा क्योंकि जब आप इसमें जानने के लिए आपका सबसे पहले एक फाइदा होगा कि ज कि मिल जाएगा पहला आपको जादा कुछ नहीं लगा कार्ण बनाने में कोई पैसा नहीं कैसा लगता है आपको अधलबादा पीघ्यांगा आपको काड़ करना पर यह 1,000 PB का मतलब हुआ 3,000 का खरदारी जब आप 3,000 का खरदारी कीजिएगा तब A ba आपको लगे कि मेरा अच्छा हो गया हम दूसरों को भी मदद करें दूसरों को भी बताएं तो आप जो अपना काड को एक हजार पीवी कर लिए तीन हजार खरदारी करके तो आपका काड फिरी हो गया आप अपने नीचे में दूसरे आदमी को काड बना सकते हैं जब यह आप एक हजार पीवी पड़ गए तो पहला महिना में आपका 6% का बोनस जोर कर आएगा इसमें एक हजार पीवी में 6% का बोनस आपका जोर का आएगा शुरू में लगेगा कि इसमें कुछ भी नहीं है ज्यादा पैसा नहीं है यानिकी सव मतलब सव सवासो आता है उसके बाद धीरे धीरे आप जब इसको समझ लिजेगा अपना नीचे में काड बनाता जाएगा तो जाएगा उसके बाद 9% पर आप चले गए जरूरी नहीं आए अपने ही पीवी अपना तो एक हलार पीवी हम करेंगे लेकिन दूसरे नीचे में कितना दूसरे आदमी मतलब करेगा तो पीवी एद होता रहेगा उसके बाद आप 9% पर चलेंगा फिर आपका जब 10,000 पीवी हो जाएगा तो आप जो है 12% पर चले जाएगा 12% पर चले जाएगा उसके बाद जब आपका 20 20,000 पर पीवी आपका हो जाएगा तो आप 15% पर चले जाएगा 15% को उस महिना में बोनस आपका जोर कर आएगा जब आप सारे 32,500 आपका पीवी हो जाएगा तो आप 18% पर चले जाएगा 18% का उस महिना में बोनस आपका आएगा उसके बाद आप 45,000 पर चले गए तो आपका 25% पर चले जाएगा आप तो 25% पर चले गए 45,000 के बाद आप यह नहीं है कि हम खुद को 45,000 पी भी करेंगे मान के चले आप अपना आडी बना लिए आप से संभब नहीं हुआ आप अपना बना लिए घर बैठने कोई दीकत ने ऐसा तेज तिरार आदविन को अपने नीचे में डाल दिए ओ जितना पीवी करेगा उस पीवी आप में जूरता चला जाएगा आप फिरी में एस्टार बन सकते हैं इस्टार बनने में कोई मुश्किल नहीं है आप खाते पीते भी इस्टार फिरी में बन सकते हैं उसके बाद यहां एक है एक यहां एक डिस